जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस क्वेश्चन एयर प्रोग्राम में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप इसी प्रकार अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखे हैं और साथ में एक युद्ध स्तर पर तैयारी कर रहे हैं। जैसा कि मैंने पिछली बार भी आप लोगों को बताया कि क्वेश्चन एयर प्रोग्राम किस पे आधारित है, यूट्यूब में चल रहे Question Session Program पे आधारित है। और यूट्यूब में Question Session Program कैसे चल रहा है, तो सब्जेक्ट वाइज Topic wise चल रहा है यूट्यूब में आपका Question Session Program. और कब कब चल रहा है, तो हफ्ते में चार दिन, मंडे टू थर्सडे। और याद रखिएगा छात्रों, यूट्यूब में तो चल रहा है Question Session Program, लेकिन जो क्वेश्चन एयर प्रोग्राम है वो सिर्फ और सिर्फ मिलेगा आप लोगों को हमारे Competition Community के मोबाइल ऐप में और Competition Community के वेबसाइट में। यहां सिर्फ आप लोग को करने मिलेगा क्वेश्चन एयर प्रोग्राम। अब इसके फायदे देख लेते हैं कि इसके फायदे क्या-क्या हैं। तो यहां देख सकते हैं आप, जो बच्चा अगर पूरे महीने भर परफॉर्म करता है तो उसे प्राप्त प्रदान किया जाएगा आपका cgpsc prelims के फाइव टेस्ट सीरीज, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट उसको एक्सेस दिया जाएगा ऑनलाइन माध्यम से। Then उसके बाद सेकंड जो है प्राइस अगर देखा जाए तो कुछ इस प्रकार से है, जो पहले मिल जाता है वह है आपका वीकली प्राइस, जो कि करंट अफेयर की मैगजीन ई बुक रीडर के माध्यम से फ्री ऑफ कॉस्ट उसको प्रोवाइड कराई जाती है। तो इस हफ्ते के हमारे विनर जो है कुछ इस प्रकार से है, देख सकते हैं आप स्क्रीन में कि इस हफ्ते के हमारे टॉप थ्री विनर्स जो है सामने आपके दिखाई दे रहे हैं। मैंने पिछली कक्षा पिछली बार बताया था कि जो अब जो बच्चा होगा उस उसमें जो है टॉप थ्री को मेजर किया जाएगा, टॉप थ्री को जो है आपका घोषित किया जाएगा विनर। तो यहाँ देख सकते हैं कि उमा लक्ष्मी, प्रतीक और डागेश्वरी जो है टॉप थ्री रैंक में रहे हैं और इन्हें जो है ई बुक रीडर के माध्यम से क्या प्रोवाइड करा दिया गया आपका करंट अफेयर मैगजीन, ठीक है। लेकिन याद रखिएगा जो बच्चा इसे पहली बार भी अटेम्प्ट कर रहा है तो स्कोर का अंतर ज़्यादा नहीं है। यहाँ आप देख सकते हैं कि सोलह अंक के साथ जो है उमा लक्ष्मी प्रथम पायदान में है, दूसरे नंबर में है प्रतीक कुमार साहू चौदह अंक के साथ, फिर उसके बाद चौदह अंक के साथ जो है डागेश्वरी है। यहाँ देखिएगा चौदह चौदह अंक आपको और दिखाई देंगे। इसका मतलब यह है कि ये टाइमिंग की वजह से जो है आपका पीछे है, टाइमिंग भी जो है मेजर किया जा रहा है, तो इसमें किसी प्रकार का डाउट नहीं रखना है। टाइमिंग की वजह से जो है आपका दीप और जो प्रीति है वो पीछे हो गए, लेकिन अगर ये निरंतरता इसी प्रकार से आप लोगों की बनी रही तो आप जो है मंथली जो हमारी प्राइस है उसे अच्छी तरह से प्राप्त कर सकते हैं। आशा करता हूं इतना आप लोगों को समझ में आया होगा। और याद रखिएगा छात्रों कि जो बच्चा पहली बार देख रहा है इसे, वो भी इसे अटेम्प्ट करे और आगे आने वाले हफ्तों हफ्ते और आगे आने वाले महीनों के लिए जो है अपना प्रिपरेशन बेस्ट करे और जो है जो जो प्रोवाइड किया जा रहा है प्राइस उसमें भी वो अच्छी तरह से स्कोर किए। आशा करता हूं आप लोगों को इतनी बातें समझ में आई होगी। ज़्यादा समय ना लेते हुए आइए प्रश्न सत्र प्रारंभ करते हैं।
जय हिंद छात्रों, मैं Ishar Ahmad Competition Community के इस Question Session Program में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की निरंतरता बिल्कुल बरकरार रखे हैं और साथ में एक स्मार्ट वे पे क्विक रिवीजन के फॉर्मेट में सारा चीज़ कवर कर रहे हैं। और याद रखिएगा, मैं उन बच्चों से निवेदन करना चाहूँगा जो कि सारा वीडियो देखता है और आपका आंसर नहीं दे रहे हैं लास्ट में पूछे गए प्रश्नों का, तो उनसे आशा करता हूँ कि वो जो है आपका कमेंट बॉक्स में आंसर दे। और जो पहली बार देख रहा होगा उससे निवेदन करना चाहूँगा कि वो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करे और बेल आइकन को दबाए ताकि नोटिफिकेशन उसको मिल सके। ठीक है, आइए, इन्हें तो आप भली भांति जानते हैं। ठीक है, विष्णुगुप्त चाणक्य। ठीक है, इन इन्हीं के प्रशासन के बारे में आज पढ़ने वाले हैं हम, इन्हीं के प्रशासन के बारे में पढ़ने वाले हैं। अर्थशास्त्र में दी गई सारी जो आपकी जानकारियां हैं, जिससे कि ये पता चला कि भारत में एक केंद्रीकृत प्रशासन भी एक समय में था, मतलब अभी भी है, ऐसा नहीं है। प्राचीन भारत में एक केंद्रीकृत प्रशासन था जो कि बहुत सारे विभागों में विभक्त होके जिस प्रकार अभी वर्तमान में है और आपका संचालन कर रहा था प्रशासन का। ठीक है, तो आइए आगे समझेंगे हम। तो यहाँ देख सकते हैं कि इनके थॉट किस उद्देश्य से याद रखना है, प्रतियोगी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से याद रखना है। बिल्कुल कहीं भी हमें किसी प्रकार की अवहेलनाएं नहीं रखनी है, दूसरी सोच नहीं रखनी है, सिर्फ और सिर्फ हमारा उद्देश्य होना चाहिए कि हमें एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस पाना है, मतलब पाना है। ठीक है, तो देखिए क्या बोलते हैं, कामयाबी तक जाने वाले रास्ते कभी सीधे नहीं होते। बिल्कुल सही बात है। आप छात्र जीवन यापन कर रहे हैं, अप एंड डाउन्स आते रहते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम जो है अब किसी भी बातों से जो है आपका मतलब अवहेलित होके या किसी परेशान होके और आपका अपने मार्ग को छोड़ दें। तो कोई भी जो होता है, कोई भी कामयाबी का रास्ता होता है वो कभी भी सीधा नहीं होता। देन बोलते हैं कि लेकिन कामयाबी मिलने पर सभी रास्ते क्या हो जाते हैं, सीधे हो जाते हैं। जब आपको एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस मिल जाएगा तो देन आप क्या होगा, आपको सारे रास्ते क्लियर हो जाएंगे और जो है आप अपनी जीवन दिनचर्या बेहतर बना सकेंगे। ठीक है, आशा करता हूँ इतना आप लोगों को समझ में आएगा, आया होगा। आइए आज हम पढ़ने वाले हैं मौर्य प्रशासन, जो कि प्राचीन भारत का इतिहास के अंतर्गत आता है। मगध साम्राज्य मतलब जो सोलह महाजनपद में अगर देखा जाए जो कि सबसे बेहतर और केंद्रीकृत प्रशासन किसी का रहा तो वो मौर्य वंश का रहा। मौर्य वंश का किसकी वजह से रहा तो अर्थशास्त्र की वजह से रहा। और अर्थशास्त्र को किसने लिखा है तो कौटिल्य, चाणक्य और विष्णुगुप्त ने लिखा है। ठीक है, जो कि गुणीपुत्र के नाम से आपका प्रसिद्ध थे। तो मौर्य प्रशासन आज पढ़ने वाले हैं, आइए समझते हैं आसानी से इसे। देखिए भाई, मौर्य प्रशासन जो है वो कौटिल्य के अर्थशास्त्र के सप्तांग के सिद्धांत पर आधारित है। ठीक है, सप्तांग सिद्धांत कैसे, बहुत सारे विभाग, सात प्रकार के विभाग थे, उस पर आधारित है। इतना याद रखना, सप्तांग सिद्धांत से क्वेश्चन सिर्फ सप्तांग सिद्धांत से ही पूछेगा। ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है ज्यादा, एकदम डिटेलिंग से इतिहासकार नहीं बनना है हमें। ठीक, तो उसके बाद क्या है कि अर्थशास्त्र में अट्ठारह तीर्थों में विभक्त है। क्या आपका विभाग अट्ठारह तीर्थ से आशा ये नहीं कि तीर्थ स्थल में विभक्त है क्या सर, ऐसा नहीं है। याद रखिएगा, तीर्थ से आशा है वह व्यक्ति जिसको कि आपको जिम्मेदारी मिलती है, जिस जिसको आपका किसी भी विभाग की जिम्मेदारी दी जाती है, उससे तात्पर्य है। जैसे कि मान के चलिए वर्तमान में आपका गृह विभाग, गृह विभाग किसके पास है आपका, अमित शाह जी के पास है। तो वैसे ही अलग अलग विभाग हैं जो कि आपका तीर्थ कहलाते थे उस समय, ठीक है। अब देखते हैं कि ये कैसे कैसे और किस किस प्रकार से विभक्त है। देखो, देखते जाओ यहाँ। तो प्रधानमंत्री पुरोहित क्या था? प्रधानमंत्री या पुरोहित जो था वो आपका राजा का प्रमुख सलाहकार था। सबसे बड़ा अधिकारी कौन? सबसे सब अगर प्रशासन किसी से नियंत्रित होता था तो किससे नियंत्रित होता था? राजा से। और राजा का जो पुरोहित था वो कौन था आपका? प्रधानमंत्री, ठीक है, जो कि आपका chandragupta maurya के समय में कौन थे? चाणक्य थे, ठीक। देन उसके बाद मुख्य समाहर्ता, मुख्य समाहर्ता क्या करता था? सारी चीजों का ब्यौरा लेता था और ब्यौरा लेने के बाद जो है वार्षिक बजट पेश करता था, ठीक है। अभी वर्तमान के हमारे जो वित्त मंत्री हैं कौन है? निर्मला सीतारमन, वो क्या है उस, उनको इमेजिन कर सकते हैं। कौन थे आपके? मुख्य समाहर्ता, ठीक है। सारी चीजों का ब्यौरा लेके आपका वार्षिक बजट पेश करना। देन अलग अलग है, सन्निधाता जो है कोषाध्यक्ष है, सेनापति कौन था आपका? सेना का प्रधान अधिकारी रहता था, युवराज राजा का उत्तराधिकारी युवराज कहलाता था, ठीक है। उसके बाद क्या है, जैसे chandragupta maurya के समय में कौन रहा होगा उत्तराधिकारी? बिंदुसार रहा होगा, ठीक है। बिंदुसार के समय में कौन रहा होगा आपका? अशोक रहा होगा। तो देन ऐसे थे सारे चीजें। प्रदेष्टा याद रखना है, ये हमेशा प्रश्न में पूछा जाता है। कंडक कंटक शोधन या आपका फौजदारी मुकदमा, फौजदारी मुकदमा से आ जाए, क्रिमिनल प्रोसीजर जो भी होता था, प्रोसेस होता था, उसके लिए न्यायालय का प्रधान कौन होता था? प्रदेष्टा, ठीक है। तो याद रखना है इसे, हमेशा पूछता है। और कंटक शोधन मतलब कि आपका फौजदारी मुकदमा किसी के ऊपर चलाया जाता था, क्रिमिनल प्रोसीजर, क्रिमिनल मुकदमा जिसके ऊपर चलाया जाता था, तो आपका कौन सा था? आपका प्रदेष्टा, प्रदेष्टा अधिकारी थे, वो जो है सारी चीजों को देखते थे, ठीक। देन उसके बाद है व्यवहारिक धर्मस्थ क्या था? तो धर्म, ये दीवानी का मुकदमा देखते थे। दीवानी मतलब कि आपका सिविल कोर्ट होता है जो अर्थ वगैरह से रिलेटेड, जमीन वगैरह से रिलेटेड जो भी है, तो आपका क्या कहलाता था वो? आपका व्यवहारिक धर्मस्थ या आपका धर्म, आपका धर्म, धर्मार्थ कहलाता था, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है। नायक क्या था भाई? नायक तो था सेना, सेना का संचालन करने वाला नायक था, हीरो था, ठीक है। फिर उसके बाद देन नीचे में देखेंगे कर्मांतिक जो है साम्राज्य के उद्योग धंधों का प्रबंधन, या हाँ ये पूछा हुआ प्रश्न है कर्मांतिक। SSC और वनडे एग्जाम में बहुत सारे एरिया में इसे पूछा गया है। कर्मांतिक को आपका क्या करता था? उद्योग धंधों का प्रबंधन नियंत्रण करता था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए। तो ये कितने हो गए? नौ हो गए। कितने तीर्थ में बटे हुए हैं भाई? अट्ठारह तीर्थ में बटे हुए हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए। उसके बाद है आपका मंत्री परिषद अध्यक्ष, मतलब मंत्री परिषद अध्यक्ष कहलाता था, ठीक है। जबान मेरी थोड़ी कम फिसलती है, मतलब थोड़ी सी फिसल जाती है, ठीक है। तो मंत्री परिषद का अध्यक्ष था। दंडपाल कौन था? सेना का आवश्यकताओं को पूरा करने वाला दंडपाल था, ठीक है। और इसके बाद यहाँ दिखेगा आपको आंटविक, ठीक है। आंटविक पूछा हुआ प्रश्न है, वन विभाग का प्रधान अधिकारी था आंटविक। वैसे ही जो है आपका अंतपाल हो गया, जो सीमांत दुर्ग रक्षक, दुर्गपाल क्या हो गया, साम्राज्य का अंतर्दुर्गों की रक्षा करने वाला, ठीक है। तो इस प्रकार के, तो इस सारी चीज़ों को हमें स्क्रीनशॉट लेके और रोक के याद रखना है। ये सारी चीज़ें याद रखना जरूरी है। जैसे दिखाई दे रहा है आपका नागरिक जो है नगर का प्रमुख प्रबंधक था, ठीक है। और इस समय का प्रबंधन ऐसा था कि बच्चों का भी पंजीकरण कराया जाता था। जैसे बच्चे पैदा होते थे तुरंत, वर्तमान में भी है कि वर्तमान में जो है जन्म प्रमाण पत्र वगैरह बनता है बच्चों का, तो वैसे भी आ, वैसे ही आपका किसमें चलता था, मौर्य प्रशासन में चलता था, ठीक है। आगे प्रश्न देखने को आप लोगों को मिलेगा। तो आशा करता हूँ इतनी सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आई होगी और दो से तीन बार सारी चीज़ों को देखोगे तो दिमाग में बैठ जाएगा, ठीक। आगे बढ़ते आइए। अगला है न्याय व्यवस्था कैसी थी, तो राजा जो है सारे चीज़ों का जो है मेजर मतलब देखता था, देख रेख करता था, मतलब कि न्याय व्यवस्था राजा जो है प्रमुख रूप से जज के रूप में बैठे रहता था, ठीक है। लेकिन वो अपने अपने जजों से निर्णय करवाता था, किसके किसके माध्यम से, फौजदारी मुकदमा और दीवानी मुकदमे में, ठीक है। जैसे दीवानी बताया सिविल वाला एरिया और आपका मतलब अर्थ वाला एरिया, और दूसरा आपका हो गया फौजदारी, फौजदारी मतलब क्रिमिनल एरिया, ठीक है, क्रिमिनल जितने भी केसेस आते थे, ठीक है, इस प्रकार से समझ सकते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं धर्मस्थी जो है आपका किसके अंतर्गत आता था, दीवानी मुकदमे के अंतर्गत आता था। कंटक शोधन दिखाई दे रहा है, नाम से ही समझ में आ रहा है कि किसी ना किसी प्रकार का सजा जो है कान पकड़ के दिया जा रहा है, तो आपका क्या है फौजदारी मुकदमा, तो इसे याद रखना अनिवार्य है, यहाँ से प्रश्न पूछता जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, गुप्तचर विभाग क्या था, तो याद रखिएगा संस्था और संचार। संस्था क्या थी, संस्था स्थायी रूप से बैठती थी, गुप्तचर लोगों को मतलब सारी चीजों को सुनना और मतलब स्थायी थी ये, इस प्रकार से याद रखना है। संस्था जो है स्थायी है, संस्थागत रूप से बैठ के सारी चीज़ों का आकलन करते थे, सारी चीज़ों को समझते थे और राजा को रिपोर्ट करते थे। देन संचार जो है वो ऐसे गुप्तचर थे जो कि चारों तरफ घूम फिर के अलग अलग वेशभूषा में जो है आपका क्या करते थे, मतलब जानकारी हासिल करते थे, ठीक है। फिर पुरुष गुप्तचर का नाम है सीता, तीक्ष्ण, शरद, ऐसा कहा जाता था। स्त्री गुप्तचर भी थी उस समय, ठीक है। स्थिति अगर कहा जाए कि आपका मौर्य प्रशासन में स्थितियों की सॉरी स्त्रियों की स्थिति कैसी थी, तो बहुत ही सुदृढ़ और अच्छी थी, ठीक है। तो यहाँ क्या है, वृषली, भिक्षुकी और आपका परिव्राजक, इस प्रकार से नाम था इनका, ठीक है। स्त्री गुप्तचर, इसे याद रख सकते हैं। आर्थिक स्थिति कैस, कैसी थी यहाँ की, तो याद रखना कृषि प्रधान थे, और कृषि प्रधान थे इसकी जानकारी कहाँ से मिलती है, तो अर्थशास्त्र से मिलती है। यहाँ देख सकते हैं स्रोत कहाँ से मिला है हमें, अर्थशास्त्र से मिला है। किसके ऊपर निर्भर थे, कृषि के ऊपर निर्भर थे, ठीक है। गंगा जमुना, गंगा नदी और दोआब क्षेत्र वाला ही क्षेत्र रहा है ना भाई, अधिकतर जो है मगध साम्राज्य का, और अधिकतर वहाँ की जमीन कैसी रही है, उपजाऊ रही है, तो कृषि प्रधान ही रही होगी, ठीक है। लेकिन उद्योग भी थे, ठीक है। हमने यहाँ क्या पढ़ा, ये देखो भाई कहाँ गया, यहाँ नहीं है, ये रहा आपका कर्मांतिक। कर्मांतिक क्या था, उद्योग धंधों का प्रधान था, तो उद्योग धंधे भी थे, लेकिन अधिकतर किसके ऊपर डिपेंडेंट था आपका प्रशासन, कृषि पर डिपेंडेंट था। एक बटे छः और एक बटे चार भाग जो है कृषि कर लिया जाता था, ठीक है। और इसके लिए भी जो अगर जो कर अगर जो चुराया तो उसके लिए मृत्यु दंड की सजा थी, ठीक है। तो अभी वर्तमान में देखोगे बहुत सा, बहुत सारे लोग जो है कर छुप मतलब बचाते हैं, तो कर जो छुपाता है या कर जो बचाता था उस समय सीधा किसकी सजा थी? मृत्यु दंड की सजा थी, ठीक है। सही करते थे भाई देश का, तभी तो है प्रशासन इतना अच्छा था और लोगों का विकास धीरे धीरे हो रहा था, ठीक है। उसके बाद अशोक के बौद्ध धर्म धारण करने के पश्चात ही जो है आपका क्या हुआ, मौर्य साम्राज्य का पतन होते गया धीरे धीरे, जिससे कि वो तलवार छोड़ ही दिया ना भाई। तो इससे पता ही चलता है कि साम्राज्य जो है अब विस्तार नहीं होगा और अच्छे से चलेगा नहीं, ठीक है। वैसे उनके उसके समय में भी जो है इस सारी चीज़ों की व्यवस्था बहुत ही अच्छी थी, लेकिन कहीं ना कहीं जो है दबाव ज़रूरी है, ठीक। आगे बढ़ते हैं। भूमि के प्रकार क्या थे आपका, अलग अलग भूमि के प्रकार थे, इस प्रकार थे, प्रश्न पूछे जाते हैं इससे। तो कृष्ट किसे कहा जाता था आपका, जुती हुई खेत को कहा जाता था। अकृष्ट किसे कहा जाता था, बिना मतलब बंजर भूमि को कहा जाता था। स्थल जो है ऊंची भूमि को कहा जाता था। तो इस प्रकार के ये आपके साक्ष्य किससे मिलते हैं, सीधा सीधा आपका अर्थशास्त्र से मिलते हैं। तो इतनी सारी चीजें हमें याद होना अनिवार्य है। आशा करता हूँ इतना आप लोग को समझ में आया होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद मुद्रा, मुद्रा को क्या क्या कहा जाता था मौर्य मौर्य काल के समय में, तो ठीक है। तो करसापण और पण धारण किसे कहा जाता था, चांदी को। सुवर्ण किसे कहा जाता था, सोने को, ठीक है। मासक या काकनी किसे कहा जाता था, तांबे को, ठीक है। उसके बाद क्या है, मुद्रा का परीक्षण करने वाला था रूपदर्शक, ठीक, थोड़ा मिल गया भैया, ठीक। क्या था, मुद्रा का प्रशिक्षण करने वाला आपका अधिकारी रूपदर्शक। आगे बढ़ते हैं, आइए। उसके बाद है कि मौर्य प्रशासन या मौर्य काल में आपका कौन कौन से राजा किस किस धर्म के थे। तो देख सकते हैं chandragupta maurya जो है आपका जैन धर्म का था, बिंदुसार जो था आजीवक संप्रदाय का था, और आपका अशोक जो था वो कौन से धर्म धारण कर लिया था आपका, बौद्ध धर्म, ठीक है। तो इस प्रकार से याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, आइए। अब जो है हमारा प्रश्न सत्र प्रारंभ होता है। जो भी इससे रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं वो रखे गए हैं, लास्ट में प्रश्न रखा गया है, उसका आंसर आप लोगों को देना है, ठीक है। तो अब यहाँ पूछ रहा है प्रसिद्ध यूनानी राजदूत मेगास्थनीज भारत में किसके दरबार में आए। थोड़ा मिक्सअप क्वेश्चन है, कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। तो मेगास्थनीज किसके शासनकाल में आया था? मेगास्थनीज आया था आपका chandragupta maurya के शासनकाल में। जैसे कि मैंने कहानी बताई थी, उसने अपनी बेटी हेलेना का भी, सॉरी आपका एक सिकंदर ने आक्रमण किया था 326 ईसा पूर्व में, कहा भारत में। तो उस समय सेल्यूकस निकेटर नाम का उसका सेनापति रुक गया था कहाँ पर, भारत के पाकिस्तान अफगानिस्तान वाले क्षेत्र में, वहां रुक गया था। और वो जो है वॉच कर रहा था chandragupta maurya को। एक समय वो आक्रमण किया और chandragupta maurya से हार गया। उसने अपनी बेटी का विवाह, हेलेना का विवाह जो है chandragupta maurya से करा दिया और अपने राज दरबारी को कहाँ छोड़ दिया या अपने राजदूत को छोड़ गया कहाँ, किसके पास, chandragupta maurya के पास, ठीक है। तो chandragupta maurya के समय में आया था और इसी ने एक बुक लिखी थी जिसका नाम था इंडिका, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना है। आगे बढ़ते हैं, आइए। मौर्य काल में टैक्स को छुपाने वाले चोरी के लिए इनमें से क्या दंड दिया जाता था? देखो सीधा सीधा दिखा रहा है, ठीक है। तो क्या बताया मैंने, मृत्यु दंड की सजा थी, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। आगे बढ़े।
अगला प्रश्न क्रमांक चार है, मेगस्थनीज की पुस्तक का नाम इंडिका, जिसमें गुप्त काल की सबसे बेहतरीन जानकारी मिलती है इसमें, ठीक है। बेहतरीन का उपयोग मैं बहुत करता हूं, क्षमा चाहूंगा। वर्तमान नगर पालिका प्रशासन का कौन सा कार्य मौर्य काल से जारी है? तो देखो नाप तौल बाटों का निरीक्षण, ठीक है, ये तो अब नहीं रहेगा, सब मशीनीकृत हो गया भाई। वस्तुओं की कीमत का निर्धारण करना, ठीक है, ये तो नॉर्मल ही चीज है। जन्म मृत्यु का पंजीकरण, ये आन, ये आंसर होगा जो अभी वर्तमान में चल रहा है, सारी चीजें हैं, लेकिन आपका जन्म मृत्यु का पंजीकरण जो है उस समय से अभी तक के चल रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये अगला है भाग एवं बलि थे। भाग और बलि क्या था? टैक्स था भाई, देखो क्या क्या दिया है। सैनिक विभाग, धार्मिक अनुष्ठान, प्रशासनिक प्रशासकीय विभाग के राजस्व स्रोत। तो राजस्व का स्रोत था आपका भाग एवं बलि। तो भाग क्या था आपका? जितना भी भूमि होता था वो राजा का ही रहता था, तो राजा जो है उससे क्या करता था? कर हासिल करता था, तो वही क्या कहलाएगा? भाग एवं बलि याद रखना, बलि याद रखना है। तो आगे बढ़ते हैं, आइए। मौर्य काल में भूमि कर जो कि राज्य की आय का मुख्य स्रोत था, किस अधिकारी द्वारा एकत्रित किया जाता था? ओके ठीक है, हाँ, भूमि का कर जो है किससे किया जाता था आपका? सीता अध्यक्ष के द्वारा किया जाता था, ठीक है। तो सीता बताया था, सीता भूमि को सीता कहा जाता है और सीता अध्यक्ष जो है आपका भूमि कर को आप आहरित करता था, ठीक। आगे बढ़ते हैं। ये अगला है मौर्य काल में सीता से तात्पर्य है, आइए देखें। एक देवी, एक धार्मिक संप्रदाय, राजकीय भूमि से प्राप्त आय, बिल्कुल सही है। तो इसी का तो क्यों कौन करता था आपका हरण? सीता अध्यक्ष। आगे बढ़ते हैं, आइए। मौर्य मंत्री परिषद में निम्न में से कौन सा राजस्व इकट्ठा करने से संबंधित था? ओके ठीक है, हाँ, राजस्व इकट्ठा करने से संबंधित था आपका समाहर्ता, ठीक है। समाहर्ता राजस्व इकट्ठा करता था और आपका किसके पास जमा करता था? राजा के पास जमा करता था। आगे बढ़ते हैं, आइए। अगला है हमारा, निम्नलिखित में से कौन मौर्य युगीन अधिकारी तौल मान का प्रभारी था? ओके ठीक है, याद रखना है, पण्याध्यक्ष, सुनाध्यक्ष, सीता अध्यक्ष या पौतवा अध्यक्ष। तो पौतवा अध्यक्ष जो थे वो आपका क्या करते थे? तौल माप का अधिकारी थे, ठीक है, प्रभारी थे, मतलब देखना देखना मतलब देख रेख करते थे, ठीक है। देखो ना नायक मूवी में आपका कैसे चोरी होता था टैक्स, ठीक, देखने मत भिड़ जाना भाई, कभी कभी देख लिया करो लेकिन रोज रोज नहीं मूवी, ठीक। आगे बढ़ते हैं। पंकोद सन्निरोधे, ओके, मौर्य प्रशासन द्वारा लिया जाने वाला जुर्माना था, मोस्ट इंपॉर्टेंट। स्वच्छ भारत अभियान, ठीक है, सड़क पर कीचड़ फैलाने पर क्या लिया जाता था आपका? पंको, ओहो बोर्ड महोदय नाराज हो गए, क्या था? पंको दसन्नी रोधे किसके लिए किया जाता था आपका? सड़क पर कीचड़ फैलाने पर। तो वर्तमान स्थिति में देखें तो आपका कैसे लिया जा रहा है मौर्य प्रशासन से बहुत सारी चीजें, मतलब अगर लिया नहीं जा रहा है, ठीक है, अपनी सोच है, अच्छी बात है, लेकिन एक समय ऐसा था कि मौर्य प्रशासन में ये सारी चीजें की जा चुकी हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि आपका अभी अभी ईजाद किया गया है, बिल्कुल नहीं। तो सड़क पर कीचड़ फैलाने पर क्या लिया जाता था? पंको दसन्नी रोधे, टैक्स मतलब जुर्माना लिया जाता था, टैक्स नहीं जुर्माना लिया जाता था। अगला है हमारा कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार मौर्यकालीन न्याय व्यवस्था में निम्नलिखित न्यायालय अस्तित्व में थे। ओके ठीक है, धर्म महामात्र, धर्मस्थी, रज्जुक या कंटक शोधन, ठीक है, तो दो और तीन हो जाएगा आंसर। ये दो तीन कैसे हो सकता है, एक दो तीन तीन, ओहो ठीक है, ये चार होगा भाई, ठीक है, तो दो और चार, दो और चार हो जाएगा आंसर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आइए। अगला है प्राचीन भारत में निम्नलिखित ग्रंथों में से किसमें पति द्वारा परित्यक्त पत्नी के लिए विवाह विच्छेद की अनुमति दी गई है? तो याद रखिएगा अर्थशास्त्र एक ऐसी किताब है कौटिल्य की, गुणीपुत्र चाणक्य की, जिसमें कि आपका पुनर्विवाह के बारे में आपका क्या बता रहा है कि निम्नलिखित ग्रंथों में से किसमें पति द्वारा परित्यक्त पत्नी के लिए विवाह मतलब विच्छेद की अनुमति दी गई है। तो बिल्कुल अनुमति दी गई थी आपका किसमें, अर्थशास्त्र में, यानी मौर्य काल में अगर पति जो है वो अपने देश से बाहर रह रहा है तो अगर पत्नी चाहे तो दूसरा विवाह कर सकती है। देन उसके बाद किसी प्रकार से शारीरिक दोष है उसमें तो उस उस प्रकार से जो है आपका वो दूसरा विवाह कर सकती है, ठीक है, तो इसकी अनुमति थी। आगे बढ़ते हैं, आइए निम्नलिखित में से किसमें पुनः पुनर्विवाह वर्जित है? ओके आइए देखिए, पुनर्विवाह जो है वर्जित किसमें है आपका, मनुस्मृति में है। इसमें बताया गया है कि अगर पुरुष की पत्नी अगर है वो अगर इंतकाल कर जाती है यानी खत्म हो जाती है या एक्सपायर हो जाती है तो आपका वो विवाह कर सकता है, ठीक है। लेकिन अगर महिला की अगर महिला के पति की यानी उनके उसके पति की अगर क्या बोलते हैं मृत्यु हो गई तो वो पुनर्विवाह नहीं कर सकती, ठीक है। इस प्रकार से दिया है, तो याद रखिएगा मनुस्मृति में कंफ्यूज नहीं होना है कि सर ये तो मैंने पढ़ा था, लेकिन पढ़ा है आपने कि अगर पत्नी खत्म हो जाएगी तो पुनर्विवाह कर सकता है, लेकिन पत्नी के पति खत्म हो जाएंगे तो पुनर्विवाह पत्नी नहीं कर सकती, ठीक है। तो आइए आगे बढ़ते हैं। अगला है सूची एक को सूची दो में सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। ओके ठीक है, chandragupta maurya और उसका उपनाम दिया है, ठीक है। तो chandragupta maurya को क्या कहा जाता था, सेंड्रोकोटस कहा जाता था। जैसे कि मैंने बताया chandragupta maurya को पढ़ाते समय, तो क्या हो जाएगा, ए का टू कौन कौन सा है, ये हो गया, ये हो गया। बिंदुसार, बिंदुसार को अमित्र घात कहा जाता था, बिल्कुल सही है। जैसे कि अजातशत्रु को कुणिक कहा जाता था, ठीक है। तो इस प्रकार से प्रश्न पूछा जा सकता है। तो क्या हो जाएगा, बी का तीन दिखाई दे रहा है किसी में, दोनों में बी का तीन है, ठीक है। चाणक्य को क्या कहा जाता था, चाणक्य को विष्णुगुप्त कहा जाता था, ठीक है। तो चाणक्य को विष्णुगुप्त किसमें दिख रहा है, इसमें डी का फोर, ये रहा आंसर इसका, ठीक है, विष्णुगुप्त। देन उसके बाद अशोक जो है पियदसि। तो क्लियर हुआ ना जी, क्या क्या है आपका, बिंदुसार तीन, सॉरी chandragupta, अरे उल्टा सीधा हो गया भाई, chandragupta का दो होगा तो दो को ए का टू क्या हो जाएगा, दोनों में है, ठीक है। बिंदुसार का अमित्रघात, थोड़ा यहाँ सामने से फोकस में कंफ्यूजन होता है ना भाई, थोड़ा सा मतलब नाराज मत होइएगा। chandragupta maurya, सेंड्रोकोटस, बिंदुसार, अमित्रघात तीन, ठीक है, दोनों में है। अशोक का प्रियदर्शी, ठीक है, किसमें है भाई, ये हो गया आंसर, ठीक है, ये आंसर होगा। तो आगे बढ़ते हैं। ये अब ये रहा आज का आप लोगों का प्रश्न, इस प्रकार से है कि अंतिम मौर्य सम्राट कौन था, जलौक था, अवंती वर्मा था, नंदीवर्धन था या बृहद्रथ था, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। आशा करता हूँ इतनी सारी चीज़ें आप लोग को समझ में आई होगी। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा, आज पिछला जो प्रश्न पूछा गया था उसका आंसर नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा, इसमें नहीं है, ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।